कि आपके फोन में भी कैमरा ओपन करने के टाइम यही एरर देखने को मिल रहा है, the camera may be damaged, please contact customer care for assistance, okay करके एरर देखने को मिल रहा है। तो इस टाइम बहुत सारे एंड्रॉइड यूजर्स के साथ सेम यही कॉमन प्रॉब्लम आ रही है। जैसी वो अपने मोबाइल फोन के कैमरा को ओपन करने जा रहे हैं तो उनको बार बार यही एरर देखने को मिल रहा है, the camera may be damaged, please contact customer care for assistance, okay करके एरर देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में अपने मोबाइल फोन में कैमरा को ओपन नहीं कर पा रहे हैं, जब भी ओपन करने जा रहे हैं तो बार बार यही एरर देखने को मिल रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का डिवाइस क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix, Motorola या OnePlus का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन में भी कैमरा ओपन करने के टाइम यही एरर देखने को मिल रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ कहता हूं 200 नहीं, 300 नहीं, 400% लाइव प्रूफ के साथ आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। तो जैसा कि आपने देखा ये आ गया मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का फोन क्यों ना हो, तो सेटिंग यहाँ पर बिल्कुल कॉमन, बिल्कुल सेम रहने वाली है हर मोबाइल फोन के लिए। तो सबसे पहली सेटिंग करनी है आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन में डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट कर देना होगा, अनइंस्टॉल कर देना होगा। आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही कैमरा रखना होगा, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा रहने वाला है। दोस्तों क्या होता है ना कि कभी कभी हम अपने प्ले स्टोर से third party camera application install कर लेते हैं, कभी कोई ब्यूटी प्लस, कभी कोई एचडी कैमरा है, क्योंकि प्ले स्टोर के कैमरा में हमें छोटे मोटे अच्छे फिल्टर दिए रहते हैं, तो इन चक्करों में प्ले स्टोर से third party camera application install करते हैं। तो इन थर्ड पार्टी कैमरा एप्लीकेशन के थ्रू कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाती है, तो जिसके चलते आपको अपने कैमरा में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो पहली सेटिंग आपको यही करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन में फालतू के एप्लीकेशन को डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर देना है, एक ही कैमरा रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल कैमरा रहेगा। जैसे कि मान के चले कि आपके पास OnePlus का फोन है तो आपको अपने OnePlus का ओरिजिनल कैमरा रखना है, बाकी डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर देना है। इसी तरीके से जो आपके फोन पास फोन होगा तो आपको अपने फोन का ओरिजिनल कैमरा रखना है, डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट कर देना है, अनइंस्टॉल कर देना है। तो जैसे ही आप डुप्लीकेट कैमरा को डिलीट कर देंगे उसके बाद आपको अपने मोबाइल फोन के ओरिजिनल कैमरा पर लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड पर टॉप कॉर्नर पर आई बटन पर क्लिक करने के बाद आपको जैसे ही आई बटन पर क्लिक करेंगे तो ऐसा इंटरफेस निकल के आएगा। तो यहाँ पर होगा ओपन का four step disable manage notification permission data usage storage usage. तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, क्लियर डेटा का, क्लियर कैची का। तो आपको हरगिज पहले क्लियर डेटा नहीं करना है, आपको पहले क्लियर कैची करना है। तो जैसे ही आप क्लियर कैची करेंगे फिर आपको नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, ऊपर क्लियर डेटा के आइकन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको डिलीट के आइकन पर क्लिक करना है। आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, यहाँ पर डिलीट करने से आपके मोबाइल में कोई भी डेटा, कोई भी फोटो डिलीट होने वाला नहीं है। आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ डिलीट करके बताया। तो जैसे डिलीट करेंगे एक स्टेप बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको टॉप करना पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद बॉटम में फोर स्टॉप करना है। तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा, आर ई एस ई टी, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना है। तो ध्यान रहे यहाँ पर आपने अपने मोबाइल फोन को रीसेट नहीं मारना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च कर देंगे तो आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला बनी, दूसरा बनी, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग आ रहा हो, तो reset setting, reset all setting एक ही चीज है, कंफ्यूज नहीं होना। तो आपको रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन निकल के आएंगे। तो आपको पहला बनी, दूसरा ऑप्शन होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न या पिन रखा होगा उसको लगा देना है। तो जैसे ही लगा देंगे अगेन आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे अगेन आपको रीसेट ऑल सेटिंग के आइकन पर क्लिक करना है। ये देखिए आपकी सेटिंग रीसेट हो रही है, आपको थोड़ा वेट करना है। यहाँ देखिए आप क्या बता रहा है, थोड़ा आपको वेट करना है, सिस्टम सेटिंग है भी रीसेट। तो जैसे ही आपकी सिस्टम सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो यहाँ से आपको बैक आ जाना है, आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद दोबारा से सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप अगेन सेटिंग को ओपन करेंगे तो आपके सामने सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन होंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क, ब्लूटूथ कनेक्शन शेयरिंग का, वॉलपेपर को। तो आपको स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ऐप्स का आइकन। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है। हो सकता है आपको नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गया सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसा कि आप देख रहे हैं मैं स्क्रॉल करूंगा, ये आ गया शेयर it के ऊपर सात सेटिंग, सेटिंग के आइकन पर मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद सेटिंग का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आएगा। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको दो ऑप्शन होंगे बॉटम में, डेटा यूजेज, स्टोरेज यूजेज। तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको बॉटम में क्लियर के पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे एक्स्ट्रा बैक आना है। तो यहाँ पर आपको टॉप करना पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके फोर स्टॉप करना है। तो आप रिडायरेक्ट बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो जैसे ही आप मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो अब हम चेक करने वाले हैं इन तीन सेटिंग को करने के बाद क्या हमारे मोबाइल फोन में कैमरा की प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई, उसको चेक करने के लिए जैसे हम अपने मोबाइल फोन के कैमरा को क्लिक करने जाएंगे तो यहाँ पर मुझे कुछ परमिशन मांग रहा है कि इसकी लोकेशन की, वाइल यूजिंग द परमिशन को दे दूंगा, अलाउ कर दूंगा। ये देखिए मैंने परमिशन को अलाउ कर दिया, मैंने कैमरा ओपन हो गया, मैंने पिक क्लिक करके दिया। अभी मैं आपके सामने सेल्फी क्लिक करूंगा। देखिए यहाँ पर मैं सेल्फी भी क्लिक कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं यहाँ पर मुझे एक ही परमिशन मांगी, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में आपको तीन चार परमिशन मांगे, आपको वाइल यूजिंग द परमिशन को अलाउ अलाउ कर देना है। तो जैसे ही परमिशन को अलाउ कर देंगे तो वन हंड्रेड वन परसेंट आपके सामने आपका कैमरा ओपन होकर आ जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस टाइप से आप भी अपने कैमरा की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.